दोस्तों नवस्कार अभी एशिया कप पर गतिरोध बना हुआ है दुबई में मिटिंग चल रही है रवीवार को मिटिंग हुई सोमवार को आज भी मिटिंग है और उसमें एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रतिनिदियों से मिल रहे हैं पी-सी-बी के जो ऑफिशल्स हैं जका श्रफ की अगवाई में और यहां पर अभी तक कोई निश्करश नहीं निकला है और अभी तक चुप है पूरे मामले में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की यही मांग है कि चार मैच उन्हें सिर्फ मिले हैं और उसके बाद बाकी जितने खासा रेविन्यू आता है अच्छे-खासी गेट मनी आती है वो भी श्रलंका में आजित किये जाएंगे तो दो मुकावले वहाँ है तो अब उनकी तरफ से एक और प्रपोजल आया है क्योंकि अभी तक एशिन क्रिकेट कांसिल का रवय अभी तक बहुत ही शांत रहने का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं शाद वो यह कहना चाहरा है कि आपने मांग तो सही रखी है लेकिन गलत समय पर रखी गई है जबकि हमें यह नी भूलना चाहिए कि 14 जुलाई जो है कारिक्रम के घोशित किये जाने की आखरी तारीक थी 14 जुलाई तक इस कारिक्रम का जो है वो एलान कर दिया जाना चाहिए था रखी कारिक्रम बन चुका है लोगों तक आब चुका है क्रिकेट प्रे उसका देख चुके हैं अठकले लगा रहे हैं और शिरलंका जाने का प्रोग्रेम बना रहे हैं इंडिया पाकिस्तान मैच का लेकिन यहाँ पर सवाल यही उटता है कुल मिलाकर हर को यही पूछेगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट से कि भई तब नदम सेटी साथ क्यों इस बात के लिए राजी हो गए क्यों चार मैचों के लिए वो राजी थे आखिर पाकिस्तानी अवाम के साथ तो यह ज्यात्ती ही थी मैं यह कहूंगा क्योंकि के अवाम को सिर्फ एक पाकिस्तान और अपनी जो टीम है उसका मकाबला एक नेपाल से ही देखने को मिल पाता इसके अलावा तो और गोह को मिलेगा नहीं तो तो उसमें क्या रुमांच होगा और गेट मनी से लेकर रिभन्यूश इर इन सब में पाकिस्तान को नुगसान है क्योंकि अगर देखें तो पिछला जो एशिया कप था उसका होस्ट इंडिया था और यूएए में यूएए में वो मैच आयोजित किये गए थे ज़ा अच्छा खासा रेवन्यू बिसी सी आई को मिला था तो जाहिर सी बात है कि अब पी सी बी का भी मांग जो है अपने आप म में घलत नहीं है क्योंकि हाइब्रेट मॉडल के लिए जब बी सी सी आई भी राजी हो गया एशियन क्रिकेट काउंसिल को कोई आपती नहीं है तो ऐसी स्तिती में जब सारी चीज़े अनुकूल है तो कुछ एक मैच आयोजित करने में पाकिस्तान में क्या बुराई है बात समझ से परे है क्योंकि वहाँ ना तो बंगलादेश को खेलने में परिशानी है ना शिरलंका को खेलने में परिशानी है ना अफगानिस्तान जा नेपाल को खेलने में परिशानी है थोड़ी बाद शुरू में नानुकूर जरूर की गई थी बंगलादेश और शिरलंका की में तो आप सवाल कि दूसरे के व्ट को मतलब नहीं ऐगर पाकरन के right right और पाकिस्टान के WOOD-CE भी त्पी तो जहिर सी बात है की वो सारे matches जो है ios like सर्लका में करा सकते हैं तो ऑदसास्य बात है की अब यह चीजें थोड़ी थोड़ी रहे से लेकिन पकिस्तान ने दो चीजें कर दें कर दें कम से कम इंडिया पाकिस्तान के इंचें करतें तक कि गेट मनी से उनको अच्छी खासे रजस्व की रेविन्यू की प्राप्ती हो और रेवन्यू शेर वाले तरीके से तो बिल्कुल भी सेटिस्वाइड नहीं है और अब तो थोड़ी सी नर्मी भी जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से देखने को मिली है कि उन्होंने कहा है जो हमें सूर्सिस के हवाले से पता चला है एक नई मांग रखी है कि अगर फाइनल में इंडिया नहीं पहुंच पाता अगर फाइनल में पहुंचता है तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं पहुंच पाता तो उस किती में फाइनल मैच पाकिस्तान में कराया खलत मांग नहीं है लेकिन बहुत देर कर दी है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने और वहां थोड़ी सी मजबूरी कह लीजिए क्योंकि वहां तब नजम सेटी साथ थे सत्ता में और अब जो है जका अश्रफ साथ हैं और उनको हुकूमत की बात माननी है लेकिन पीसी बी को भ करा कर तो अब मेरे खाल सेटो फाइनल वाली मांग अगर रखी है यह बात वाकशी जैनून है अगर जो हमें सूर्सिस के भाले से पता चली है था फाइनल में भारत बाता तेम इंडिया नहीं पहुँच पाथी तो उस सिती में फाइनल पाकिस्तान में कराया जाए मेरे खाल से कोई हर्ज नहीं है ये मांग में कोई गलत कोई अनुचित नहीं है और दूसरा वो कुछ ये भी कह रहे हैं कि अगर इंडिया पाकिस्तान के मैची आप कम से कम UAE में करा दीजिए तो उससे भी उन्हें इतना दिल्चस्प रहेगा आप क्या सोस्ते हैं अपनी राए कमेंट सेक्शन में जरूर दें अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें नमस्कार